ताजमहल का मार्बल आज भी चमकता है, पता है क्यों? क्योंकि वो Makrana मार्बल से बना है।
Ram Rana Marbles, exclusive showroom of Makrana Marble at Borawar Bypass, Makrana. Call 9829074358. Call Ram Rana Marbles 9829074358.
ये जो क्वालिटी है Albeta marble की स्लैब है और ये जो मटेरियल आज लोड होने वाला है West Bengal Kalighat के लिए लोड होने वाला है। तो कस्टमर हमारे यहाँ पे आए हैं और उन्होंने ही कंप्लीट मटेरियल सेलेक्ट किया है। तो जैसे ये स्लॉट है 300 स्क्वायर फीट का है, तो इन्होंने अपने जो मेन एरिया मेन हॉल थे 300 300 स्क्वायर फीट के स्लैब सिलेक्शन किए, स्टेयर केस के लिए भी अल्बेटा के स्लैब सेलेक्ट सेलेक्ट किए और जो रिमेनिंग एरिया वहाँ के लिए अल्बेटा के ही कट पीसेस सेलेक्ट किए हैं। तो Ram Rana Marbles में आपका स्वागत है। हम जो क्वालिटी की डील करते हैं Makrana मार्बल की क्वालिटी के साथ में डील करते हैं। और ये जो आप सेकंड स्लैब देख पा रहे हैं यह भी Albeta marble की स्लैब है, जिसका फोर पीस का डिस्प्ले देख सकते हैं, जिसके अंदर जो डायमंड डिज़ाइन है क्रिएट हो रहा है। तो यह जो है Makrana white Albeta marble की छोटे छोटे लोट्स है। छोटे लोट लोन लेने का एक रीज़न यह भी था कि बजट थोड़ा सा कवर हो जाए। अगर इनके प्राइस की बात करते हैं तो अबाउट 400 के रेंज के अंदर इन्होंने इस क्वालिटी का सिलेक्ट किया है और लोडिंग भी आपके सामने कंप्लीट में दिखा रहा हूँ। तो सबसे बड़ी खास बात है कि फ्रेश लोट है एंड विदाउट फिलिंग मटेरियल है। ये जो क्वांटिटी है 300 स्क्वायर फीट है, 350 स्क्वायर फीट का स्लैब का लोट है। तो ओवरऑल इन्होंने वाइटनेस के साथ में बेहतरीन क्वालिटी का सिलेक्शन किया है और यही जो मटेरियल है एक्चुअल में पूरा फिटिंग एंड पॉलिश होने के बाद में कैसा लुक देने वाला है रफली मैं आपको इस वीडियो के लास्ट में दिखाने वाला हूँ एंड कस्टमर का फीडबैक भी मैं आपको इसके अंदर दिखाने वाला हूँ। तो वाइट के अंदर ब्लैक पेंसिल लाइन का जो पैटर्न क्रिएट होगा बहुत ही खूबसूरत होगा। और जो हमारे कस्टमर है इनका मटेरियल शेयरिंग के अंदर जा रहा है, क्योंकि इनकी जो टोटल क्वांटिटी है 3000 स्क्वायर फीट है। तो इन्होंने कुछ स्लैब कुछ लीरा साइज़ का सिलेक्ट करके अपना बजट कवर किया है। और लोडिंग आप देख पा रहे हैं। तो सबसे बड़ी खास बात है कि फ्रेश मटेरियल है और कस्टमर हमारे साथ में ही बने हुए हैं, तो उन्हीं के सामने पूरा मटेरियल लोड किया जा रहा है। तो हम हमारी तरफ से जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा हम काम करके दे रहे हैं। एक कस्टमर प्राइवेसी की वजह से उनका यहाँ पे आपको फ़ोटो वीडियो देखने को नहीं मिलेगा, बट उनका वॉइस फीडबैक आपको देखने को ज़रूर मिलेगा। ये जो स्लैब है इन्होंने अपने स्टेयर केस के लिए सिलेक्ट किए, बाकी जो थे अलग-अलग मेन एरिया हॉल के लिए सेलेक्ट किया था। तो इसके अंदर पूरा लाइन टू लाइन मैच करता हुआ डिज़ाइन जाएगा, तो काफ़ी खूबसूरत डिज़ाइन बनने वाला है। और अब आपके सामने ये लोडिंग भी है, आप देख पा रहे हैं एक एक पीस लोड हो रहा है। तो ख़ास बात इस मटेरियल की यही है कि मोस्टली फ्रेश है। उसके अलावा ऊपर के साइड में दो इंच का क्रैक है, जिसे मेजरमेंट लेस करके प्रॉपर मार्किंग भी की जा रही है, ताकि वहाँ पे जब मार्बल फिटिंग हो तो ये ध्यान में रहे कि ये जो क्रैक था मेजरमेंट लेस करके किया जा रहा है। और ये आप देखिए प्रॉपर मार्किंग करके ही पूरा मटेरियल लोड किया जा रहा है। तो हम जितना हो सके, क्योंकि कस्टमर जो आए डायरेक्ट एक विश्वास पे, बिलीवनेस के ऊपर आए हैं और इस उम्मीद के साथ में आए कि हमें एक बजट के अंदर अच्छी क्वालिटी मिलेगी और Makrana मार्बल की ही क्वालिटी मिलेगी। तो यह पूरी जो सोच के आए उसी के अकॉर्डिंग हमने काम करके दिया है और उसके साथ हमारे जो दादा है प्रोडक्ट के साथ में हंड्रेड परसेंट सेटिस्फाई है। और दुआ करता हूँ कि काफ़ी अच्छे इंसान थे और इनसे दोबारा जब भी हो मेरी मुलाकात हो और भगवान का यही आशीर्वाद रहे कि अच्छे इंसान से ही मुलाकात हो ताकि अच्छा काम करें और जो क्वालिटी दे वह है कस्टमर के घर में काफ़ी खूबसूरत लगे। उसके अलावा अगर आप Albeta marble की फ्लोरिंग लगाते हैं तो कुछ इस तरीके से लुक देखने को मिलता है, इस तरीके से पॉलिश आती है और लाइन टू लाइन मैच इस तरीके से पूरा लाइन टू लाइन मैच होता है। और अगर उसके बाद में जो रूम्स थे उसके लिए अल्बेटा के कट पीस आप ये देख सकते हैं, जो प्रीमियम क्वालिटी के अल्बेटा के कट पीसेस थे ये हमारे कस्टमर ने सेलेक्ट किए और इसका आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से पैटर्न या डिज़ाइन बनने वाला है। और यह मटेरियल फिटिंग पॉलिश होने के बाद में इस तरीके से लुक दिखाई देगा, जो काफ़ी क्लासिक लुक दिखाई देता है, बेटर लुक दिखाई देता है।
ये देखो दिन में भी लाइटें दिख रही है क्लियर।
आप इसे प्लेन भी लगा सकते हैं, बट यहाँ पे आप देख पाएंगे तो थोड़ा सा डिज़ाइन के साथ में इसे पूरा फिटिंग किया गया है और जो पॉलिश है डायमंड पॉलिश की गई है।
उधर देखो बाहर सूरज की रोशनी आ रही है, फिर ये देखो सूरज की रोशनी से दिख रही है, और ये देखो लाइटें दिख रही है क्लियर।
तो और सेकंड डिज़ाइन ये भी देख सकते हैं, इसके अंदर भी यहाँ पे डिज़ाइन के साथ में पूरा फिटिंग किया गया है, जो रूम्स के लिए काफ़ी सूटेबल रहता है एंड काफ़ी अच्छा लुक इसका देखने को मिलता है। अब आइए कस्टमर का फीडबैक भी जान लेते हैं कि वहाँ जाने के बाद, पहुँचने के बाद में कस्टमर का क्या फीडबैक था। तो ओवरऑल जो क्वालिटी ली है इन्होंने Albeta marble का ही लिया है।
घर सेफली पहुंच गया है, आप लोग को कभी नहीं भूलेगा। Thank you for your hospitality, thank you, thank you very much. भगवान आपको मंगल करे। ये जो पिक्चर भेजा है ये Kalighat का काली मंदिर का, काली मंदिर का।
कंप्लीट वीडियो देखने के बाद में आपका क्या एक्सपीरियंस रहा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you.